सिध्धात को याद कर कैश्मेरा हुई एमोशनल फैंस ने किया सिड के लुक अलाइक को ट्रोल क्या है पूरी खबर आईए बताते हैं आपको सिध्धात शुकला के निधन से कैश्मेरा शा को भी गहरा सत्मा पहुचा है बिग बॉस 13 में कैश्मेरा ने कुछ दिनों तक सिध्धात के साथ काफी अच्छा टाइम गुजारा था सिध्धात के निधन के बाद जहां हर कोई इस गम से बाहराने की कोशिश कर रहा है तो हुई कैश्मिरा शा का कहना है कि वो इस बात पर यकीन ही नहीं कर पा रही है कि सिध्धात अब नहीं रहे कैश्मिरा ने कहा कि वो ये सोचना ही नहीं चाहती है कि सिध्धात हमारी बीच से हमेशा के लिए चले गए है कैश्मीरा ने कहा कि वो ऐसा सूचना चाहती है जैसे सिद्धाद शूट पर या घर में हो जहां वो उनसे संपर्क नहीं कर पा रही है सिद्धाद शुकला को याद करते हुए कैश्मीरा ने कहा कि उन्हों ने हमें हमारी शर्टों पर जीना सिखाया है आज तक से बात करते हुए उन्हों ने कहा मैं खुश हूँ कि मैं उनसे मिली हूँ मैं गुस्सा भी हूँ क्योंकि मुझे पता है कि अब उनका हमारे पास ना होने से क्या होगा सिध्धात की फैमिली को लेकर उन्हों ने कहा मैं उनकी फैमिली से मिली हूँ और मैं आपको बता सकती हूँ कि उनके पास बहुत प्यार करने वाली बहने थी जो उन्हें बेशुमार प्यार करती थी और एक मा उन पर जान छिड़कती थी कैश्मिरा ने सबसे अपील की कि वो उनकी डिग्निटी को कायम रखे और उनकी फैमिली को इस दर्द और तकलीव से बहराने का समय दे वही सोशल मीडिया पर अब सिध्धात शुकला के हमशकल चंदन की तस्वीरे और वीडियो लगातार वाइरिल हो रही है चंदन सिध्धात शुकला के फैन भी हैं और लंबे समय से उनके स्टाइल को कॉपी कर रहे हैं चंदन सिध्धात के वीडियो के लिप सिंग करके भी बनाते हैं चंदन को सिध्धात शुकला कि कई फैंस पसंद कर रहे हैं तो कई उन्हें ऐसा ना करने के लिए भी कह रहे हैं वेल क्या कहना है आपका इस खबर पर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन मी and also do like, follow and subscribe to Tele Masala on Facebook, Instagram and YouTube